दोस्तों ये है करनाटका जो दक्षिन भारत के प्रमुख राज्यों में से एक है ये मुखे रूप से अपनी विरासत स्थलों अपने वन्य जीव और राष्ट्रे उद्यानों के लिए जाना जाता है वहीं आज के टाइम पे ये भारत के तेजी से उभरते राज्यों में से एक है जिसमें सबसे बड़ा योगदान यहां के विकास शील महानगरों का है तो आएए आज इस वीडियो में हम देखेंगे आबादी की दिर्ष्टी से करनाटका राज्ये के कुछ टॉप फाइव बेस्ट सिटीज के बारे में तो हमारी इस लिस्ट में नंबर पांच पर है बेल गावी सिटी जिसे बेल गाम के नाम से भी जाना जाता है ये नामानकित बेल गाम डिविजन और बेल गाम जिले का प्रशासनिक मुख्याले है जो 94 किलोमीटर स्क्वेर एरिया पर फैला हुआ एक खूब सूरत शेहर है तथा बेल गावी अपने वेजेटेबल्स, फ्रूट्स, मीट और माइनिंग प्रोडक्शन का एक महत्वपू यहां की अनुमानित जनसंख्या लगभग सात लाख पच्चिस हजार निवासियों की है। वहीं मैंगलोर करनाटका राज्य का एक मात्रैसा शहर है जो ट्रांस्पोर्टेशन के चारों पहलूँ से जुड़ा हुआ है क्योंकि ये शहर रेल, रोड, पोर्ट और एयरपोर्ट से अच्छी कनेक्टिविटी रखता है। वैसे तो ये दोनों अलग-अलग शहर हैं जिने करनाटका राज्य के ट्विन सिटी के रूप में जाना जाता है। जहां हुबली को छोटा मुंबई कहा जाता है, वहीं धारवार को विद्यानगरी, पेडानगरी, पेडानगरी और विद्याकाशी जैसे और भी कई नामों से जाना जाता है। इन दोनों शहरों की संयुक्त जन संख्या तकरीबन 11,37,000 लोगों की है, वहीं इन दोनों शहरों के बीच BRTS यानि बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जैसी आधुनिक सोविधाय मौजूद हैं। नमबर दो मैसूर सिटी ये चामुंडी हिल्स की तलहटी में स्थित एक बड़ा ही खुबसूरत शहर है, जो आज के समय में अपने टूरिजम और यहां की उभरती IT इंडस्ट्रीज के लिए जाना जाता है, जहां पर इन्फोसिस और सिस्को जैसी बड़ी कंपनियों के उपस्थिती है, तथा इन सब के अलावा स्वच्छता के मामले में भी मैसूर देश के कुछ चुनिंदा शहरों में से एक है, जहां की अनुमानित जन संख्या लगभग 12,35,000 निवासियों की है। और अखिर में जान लेते हैं नमबर एक के बारे में। तो इस सूची में पहले स्थान पर है बैंगलूरू सिटी, जिसे वर्तमान समय में भारत के सबसे बड़े IT हब के तौर पर जाना जाता है, जो करनाटक राज्य की राजधानी होने के साथ साथ दुनिया के कुछ बहतरीन शहरों में से एक है। वहीं बैंगलूरू की वर्तमान जनसंख्या तकरीबन सवा करोण लोगों की है, जो करनाटका की कुल GDP में 43.65 प्रतिशत का योगदान देता है।